दोस्तों आपका हमारे यूट्यूब चेनल पर स्वागत है दोस्तों दिल की बात जुमा तक लाने में अकसर लोगों को काफी समय लग जाता है खेर इसमें कई लोगों को तो सालों गुजर जाते हैं क्योंकि कई बार लड़कों और पुर्सों को लड़कियों और इस्त्रियों की ओर से कई एक लव सिगनल मिलते हैं किंतु ज़्यादा तर लड़के और पुरुस इस बात को समझ गी नहीं पाते शलों बताते हैं दोस्तो यदि आपने अभी तक इस चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर ओल पर क्लिक करें नमबर बन दोस्तो जब लड़किया किसी लड़के या प्रुश से प्यार करने लगती हैं तो वें सोचती हैं कि सबसे पहले प्यार की पहल लड़के या प्रुश की ओर से होनी चाहिए किन्तु लड़की या इस्तरी कई लोगों के बीच सिर्फ आपको ही रिस्पॉंस दे रही है या जब लड़की आपसे बार बार उठे और जगड़ा करे किन्तु आपसे बिना बात किये रह नहीं पाती तो निश्चित ही लड़की आपसे प्यार करने लगी है सिकंड नमबर दोस्तो आपका ऐसा कोई जोक्स या कोई बात जिस पर किसी को हसी ना आए किन्तु आपकी उसी बात पर लड़की खुल कर हसे या बातचीत के दौरान लड़की आपके ज़्यादा से ज़्यादा करीब आने की कोसिस करे तो यही प्यार का संकेत है इतना ही नहीं यदि लड़की आपको देखकर बार बार अपने बालों को ठीक करती है अपने बालों की लटों में उलियां फिराती है तो निश्चित ही लड़की आपसे प्यार करने लगी है थाड़ नमबर दोस्तो अगर लड़की आपसे जादा देर तक आई कॉंटेक्ट बना कर रखे या आपको देखते ही मुस्कराते हुए अपनी नजरे नीचे जुखा ले तो यह भी प्यार का संकेत है इतना ही नहीं यदि लड़की आपके साथ जादा से जादा देर तक रहने के बहाने खोजे या किसी ना किसी बहाने से लड़की आपको टच करने की कोशिस करे तो निश्चित ही लड़की आपसे प्यार करने लगी है दोस्तों अगर लड़की लड़के को देखकर अपने हाथों को रब करे अपने सरीर के कुछ विसेस हिस्सों को टच करे या जब लड़की लड़के को देखकर अपने कपड़ों को ठीक करने की कोसिस करे तो निश्चित ही लड़की लड़के से प्यार करने लगी है लेकिन जब लड़की की और से लड़के को इस तरह के संकेत बार बार मिलने लगें तभी इसे प्यार समझें क्योंकि एकाद बार तो जाने अंजाने में भी ऐसा हो सकता है दोस्तों वीडियो को लाइप करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यबाद